तो अब हम लोग शुरू करेंगे नेक्स्ट। तो मुगल, लेटर मुगल में पहला हमने किसको देखा? Bahadur Shah फर्स्ट को देखा, ठीक। कब से? 1707 से 1712 तक। दूसरा देखा हम लोगों ने Jahandar Shah, 1712 से 1713। इसके बारे में पढ़ लिया, इसके बारे में पढ़ लिया। Jahandar Shah was the first puppet sultan. और किसके अंडर में सुल्तान था? तो वो था जुल्फिकर खां। मेन कौन था? नोबेल, जिसके अंडर में ये था जुल्फिकर खां। अब तीसरा, Jahandar Shah को हराया किसने? Farrukh Siyar ने। तो अब किसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग? Farrukh Siyar. ये बनेगा 1713 टू 1719 सीई। लगभग लगभग छः साल तक Farrukh Siyar सुल्तान बने रहेगा। और इस Farrukh Siyar ने Jahandar Shah को हराकर खत्म किया और जुल्फिकर खां की हत्या करवा दी। नेक्स्ट लिखिएगा। अच्छा, Farrukh Siyar के बारे में लिख लीजिए, ब्रदर ऑफ Jahandar Shah. Farrukh Siyar क्या था? Jahandar Shah का भाई था। तो अब कहिए कि Farrukh Siyar अचानक में कैसे आ गया, कहाँ से आ गया? ये कोई बहुत पावरफुल रॉयल प्रिंस था या आगे ये बहुत पावरफुल व्यक्ति था जो अचानक में आ गया और Jahandar Shah को हटा दिया? तो ऐसा कुछ भी नहीं है। Farrukh Siyar भी एक दूसरे नोबेल की मदद से आया था। क्या था? Farrukh Siyar भी एक दूसरे नोबेल, यानी कि एक दूसरा नोबेल, जैसे जुल्फिकर खां Jahandar Shah की मदद करके इसको सुल्तान बनाया, उसी तरह से एक दूसरे नोबेल ने Farrukh Siyar को सुल्तान बनाया, यानी कि उसने पूरी कॉन्स्पिरेसी करके Jahandar Shah और Farrukh Siyar में वॉर करवा के Jahandar Shah की हत्या करवा कर Farrukh Siyar को सुल्तान बनाया गया और जुल्फिकर खां की हक को रास्ते से हटा दिया गया। तो वो लोग कौन थे? तो लिखिएगा, Farrukh Siyar came to power, Farrukh Siyar came to power with the help of Sayyid brothers. किसकी मदद से? सैयद ब्रदर्स। यहाँ पर अंडरलाइन कर लीजिएगा सैयद ब्रदर्स। तो किसके समय कौन सा नोबेल पावरफुल था, ये थोड़ा सा आपको याद रखना है। हो सकता है कि बदलते ट्रेंड के साथ आपसे क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए या मैच द कॉलम पूछ लिया जाए कि किस नोबेल, या एक तरफ इन Later Mughals सुल्तानों के नाम दे दिए जाए और दूसरी तरफ उनके किंग मेकर के नाम दे दिए जाए और कह दिया जाए मैच द फॉलोइंग। तो क्या लिखेंगे? सैयद ब्रदर्स। और ये क्या है सैयद ब्रदर्स? तो लिखिएगा इनको कहा जाता था उन टाइम पर किंग मेकर कहा गया। क्या कहा गया? King makers. तो Farrukh Siyar came to power with the help of Sayyid brothers, comma बाकी भी थोड़े लोग कहा था लेकिन मेन जो हाथ था वो था सैयद ब्रदर्स का। इक्का दुक्का और लोग भी सैयद के साथ थे, वो थे अब्दुल्ला खां एंड हुसैन अली खां बहरा। ठीक है, लेकिन मेन जो थे वो सैयद ब्रदर थे। ठीक है, बाकियों का भी रोल था पर मेन कॉन्स्पिरेटर ये इसको Farrukh Siyar को लाने वाले सैयद ब्रदर थे। तो कई जगह आपको सैयद ब्रदर को किंग मेकर लिखा जाता है, कई जगह इन सबको मिला किंग मेकर, लेकिन ये थे किंग मेकर। इन्होंने कई समय तक एक तो समझिए कि राजा बदले, अपने मन के राजा ले आए। अगर वो Farrukh Siyar के अच्छा काम नहीं करेगा तो Farrukh Siyar को भी हटाकर दूसरे को ला देंगे। ठीक है, तो क्या हुआ, तो जब Farrukh Siyar आए तो अब Farrukh Siyar क्या करेगा, इन लोगों को पोस्ट देगा। तो अच्छा, यही दोनों तो भाई थे, हाँ, सैयद ब्रदर्स यानी अब्दुल्ला खां और हुसैन अली खां, ये दोनों भाई थे। सॉरी सॉरी, अभी देखिए, हाँ, सैयद ब्रदर्स यानी कि अब्दुल्ला खां और हुसैन अली खां बहरा, यही दोनों भाई और इन्हीं दोनों भाइयों को मिलाकर सैयद ब्रदर्स कहा जाता है। ठीक है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, कहने का मतलब है कि इनको तो अब इनको इंपॉर्टेंट पोस्ट दी जाएगी। तो लिखिएगा अपॉइंटेड, ऐसे लिखिए, they, they appointed himself, they appointed himself as, तो क्या पहला जो है अब्दुल्ला, अब्दुल्ला खां, अब्दुल्ला खां को मिला सबसे इंपॉर्टेंट पोस्ट वजीर, यानी राजा के बाद दूसरा नंबर का पोस्ट क्या था, वजीर, हमने देखा था एडमिनिस्ट्रेशन में। और दूसरा जो भाई है हुसैन अली खां बरहा, इसको बनाया गया मीर बख्श, मीर बख्शी, बीर नहीं मीर, मीर, मीर बख्शी। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट पोस्ट इन लोगों ने, यानी एम्परर के बाद के दोनों इंपॉर्टेंट पोस्ट इन दोनों भाइयों ने अपने पास रख लिया। एक भाई का नाम था अब्दुल्ला खां, उसने अपने पास रखा वजीर पोस्ट। दूसरे भाई का नाम था हुसैन अली खां बहरा, उसने अपने पास पोस्ट रखा मीर बख्शी का। ठीक है, तो इन मीर बख्शी का पोस्ट आप अगर एडमिनिस्ट्रेशन में जाकर देखोगे तो आपको दिख पता चलेगा। तो जब आप जाओगे देखने कहाँ पर, the administration during Akbar, तो सब सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन में आपको सबसे पहले एम्परर मिलेगा, दूसरा नंबर पोस्ट आपको वजीर मिलेगा। ये क्या है, सुप, ये क्या है, इसी को मतलब एक तरह से देखा जाए तो रिवाइव करके इसको, मतलब इम्पोर्टेंट पोस्ट तो थी लेकिन Akbar ने इसमें क्या दीवान वगैरह टाइटल देके दीवाने आला वगैरह बना दिया था, लेकिन एम्परर के बाद जो सेकंड मोस्ट इम्पोर्टेंट पोस्ट थी वो थी वजीर की। बैरम खां वजीर ही था, बैरम खां Akbar के टाइम पर क्या था, वजीर ही था। और रेवेन्यू डिपार्टमेंट का हेड वजीर क्या होता था, रेवेन्यू डिपार्टमेंट का हेड होता था। ठीक है, और दूसरा जो वजीर के बाद जो तीसरा सेंट्रल पोस्ट था वो था मीर बख्श। और मीर बख्श क्या था, मीर बख्श जो था ये था हेड ऑफ मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन। तो मिलिट्री का हेड नहीं, मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन का हेड। तो मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन का हेड का मतलब क्या हुआ? वो व्यक्ति जो मिलिट्री में कितना सामान चाहिए, किसकी नियुक्ति होगी, कैसे होगी, कितने सैनिक चाहिए, ये सारी चीजें कंट्रोल कर रहा था मीर बख्श। लेकिन वो मीर बख्शी जो कंट्रोल कर रहा था, तो उस वक्त तो मिलिट्री का एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल कर रहा था, क्योंकि जो एम्परर था वो क्या था, एक मजबूत एम्परर था। लेकिन आज के डेट में तो एम्परर क्या है, इनके हाथ की कठपुतली है। Farrukh Siyar एक मजबूत एम्परर नहीं है। Farrukh Siyar कैसा व्यक्ति है? Farrukh Siyar एक कमजोर राजा है। तो अल्टीमेटली देखा जाए तो अगर हुसैन अली खान ने मीर बख्शी बना तो उसके पास मिलिट्री के एडमिशन के साथ साथ मिलिट्री का कमांड भी आ गया, क्योंकि जो वो कहेगा वही Farrukh Siyar करेगा। ये कहेगा मिलिट्री को कमांड दो अटैक करने का, तो Farrukh Siyar अटैक करने का कमांड दे देगा। तो अल्टीमेटली रेवेन्यू और मिलिट्री दोनों भाइयों के हाथ में आ गई, तो सबसे बड़े पावरफुल हो गए। ठीक है, ये चीज जुल्फिकर खां के साथ नहीं थी। जुल्फिकर खां सिर्फ वजीर था, पर मिलिट्री उसके हाथ में नहीं थी। अब यहाँ दो भाई हैं, एक के पास मिलिट्री है और एक के पास क्या है, आर्मी है, मतलब रेवेन्यू है। अब नेक्स्ट लिखिए, इसके आगे अब क्या करेंगे दोनों, लिखिएगा, लिखिए Farrukh, Farrukh was an incapable and was easily influenced by others. तो फर्रुख कोई बहुत ही अच्छा बुद्धिजीवी व्यक्ति नहीं था एक तरह से, और जैसे ये लोग नचाते थे वैसे वो नाचता था। ठीक है, क्या हुआ, नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, लिखिए ड्यूरिंग his reign, his मतलब यहाँ Farrukh Siyar की बात हो रही है, किसकी, Farrukh Siyar. तो अल्टीमेटली करवा कौन रहा है, सैयद ब्रदर्स करवा रहे हैं। तो ड्यूरिंग his reign यानी सैयद ब्रदर्स के टाइम पर बंदा बहादुर बंदा बहादुर याद है आपको कि जब दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह की डेथ हुई तो गुरु का पोस्ट तो खत्म कर दिया गया, तो जो सिखों का लीडर बना वो कौन था? बंदा बहादुर था। ये आपको वहां बताया गया है। तो बंदा बहादुर क्या लिखेंगे? सिख चीफ। तो बंदा बहादुर के, और मैंने आपको बताया कि Aurangzeb के साथ भी सिखों का मुठभेड़ हुआ, उसके बाद बहादुर शाह फर्स्ट के साथ भी सिख के साथ क्या रखा, सप्रेशन की पॉलिसी रखी। उसके बाद आया Jahandar Shah, वो भी सप्रेशन की पॉलिसी रखा। अब आया Farrukh Siyar, तो जो सैयद ब्रदर्स हैं ये भी क्या कर रहे हैं, सिखों के साथ सप्रेशन यानी स्ट्रिक्ट पॉलिसी ही अपना रहे हैं। तो सिख चीफ यानी सिख लीडर कौन? Banda Bahadur was captured and killed. तो ये बंदा बहादुर की स्टार्टिंग है कब से? Aurangzeb के टाइम से। Aurangzeb का टाइम भी बंदा बहादुर ने देखा और रिवॉल्ट किया। उसके बाद बहादुर शाह फर्स्ट के टाइम पर भी, उसके बाद Jahandar Shah के टाइम पर भी, और अंत में Farrukh Siyar के टाइम पर बंदा बहादुर की हत्या हुई। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा। अच्छा, यही Farrukh Siyar था जिसने फरमान जारी किया अंग्रेजों के साथ। तो लिखिएगा, इन 1717 CE Farrukh Siyar heedlessly granted to East India Company many trading many trading privileges. और वो क्या था कि बंगाल में बिना कस्टम ड्यूटी के ये लोग व्यापार कर सकते हैं, जिसको क्या कहा जाता है, फरमान कहा जाता है। वो हम लोग मॉडर्न इंडिया में पढ़ेंगे।
ठीक है, वो हम लोग मॉडर्न इंडिया में पढ़ेंगे कि वो Farrukh Siyar था जिसने क्या किया, बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी को कस्टम ड्यूटी फ्री यानी कि बिना कोई टैक्स दिए क्या कर दिया, ग्रांट दे दी, यानी कि फरमान जारी कर दिया कि आप लोग जाओ और क्या करो, ट्रेडिंग प्रिविलेज बेहुद मतलब बेहिसाब दे दिया कि जाओ आप लोग बंगाल में जैसे चाहो वैसे व्यापार कर लो, कोई भी टैक्स देने की जरूरत नहीं है। ठीक है ना। नेक्स्ट लिखिएगा, लिखिए Sayyid brothers, Sayyid brothers completely abolished जजिया। अब फिर से जजिया पूरी तरह से खत्म कर दिया गया। And also abolished pilgrimage tax, यानी Aurangzeb ने लगाया था, Akbar ने हटाया था, Aurangzeb ने लगा दिया था, तो जुल्फिकर खान ने सिर्फ जजिया हटाया था, लेकिन इसने पिलग्रिमेज टैक्स भी हटवा दिया, पर पूरी तरह नहीं, एट ए, यहाँ ब्रैकेट में लिख लीजिएगा, नंबर ऑफ प्लेसेस, कुछ खास खास जगहों पर इसने जो तीर्थ वाले टैक्स होते थे वो हट हटा दिया था। अब थोड़ा सा जब चीजें इस तरह से हुई तो Farrukh Siyar और सैयद ब्रदर्स के बीच में कुछ मतभेद बढ़ गए। कुछ समय बाद क्या हुआ, Farrukh Siyar और सैयद ब्रदर्स के बीच में मतभेद बढ़ गए कि ये जो सैयद ब्रदर क्या कर रहे थे, बार बार एक तरह से देखा जाए तो Farrukh Siyar को ओवरटेक कर रहे थे, यानी कि पावर में ये क्या कर रहे थे, कई बार Farrukh Siyar उनके बीच में डिसीजंस को लेकर कुछ कुछ मतभेद हुए और इसका नतीजा ये हुआ कि Farrukh Siyar ने कई बार इन लोगों को ठिकाने लगाने की कोशिश की। Farrukh Siyar ने बाकी दूसरे नोबल्स के साथ मिलकर क्या किया, किसी तरह से Farrukh Siyar ने सोचा कि इन सैयद ब्रदर्स को रास्ते से हटा दिया जाए। ठीक है, लेकिन Farrukh Siyar सक्सेस नहीं हो पाया, Farrukh Siyar सक्सेस नहीं हो पाया। अब क्या हो, अब सैयद ब्रदर्स को लगा कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो हो सकता है कि एक बार, दो बार, तीन बार Farrukh Siyar फेल हो गया हमको ठिकाने लगाने से, क्या पता चौथी बार वो सक्सेस हो जाए और हमें ठिकाने लगा दे Farrukh Siyar. तो अब सैयद ब्रदर्स क्या करेंगे, Farrukh Siyar को ठिकाने लगाने का यानी कि उसको हटाने का रास्ता निकालेंगे। समझ में आ रही बात कि बार बार ये जो कॉन्फ्लिक्ट हो जा रहा था एक दूसरे के पावर को लेकर, ओवरवेलिंग वाली पावर को लेकर कि मैं बड़ा कि तुम बड़े, इस कॉन्फ्लिक्ट में Farrukh Siyar ने पहले प्लानिंग की कि सैयद ब्रदर्स को ठिकाने लगाने की, कि सैयद ब्रदर्स को किस तरह से हटा दो रास्ते से, लेकिन सक्सेस नहीं हो पाया। अब जब सैयद ब्रदर ने देखा कि ये बार बार हमको हटाने की कोशिश कर रहा है तो क्यों ना Farrukh Siyar को ही हटा दिया जाए और किसी दूसरे को राजा बना दिया जाए। तो अब उसकी प्लानिंग में सैयद ब्रदर लग गए कि Farrukh Siyar को रास्ते से हटाना है। ठीक है, यहां तक लिख लीजिए, तो इसके आगे लिखते हैं। तो अब हम लोग क्या देख रहे थे कि Farrukh Siyar और सैयद ब्रदर्स के बीच में पावर स्ट्रगल बढ़ चुका था। अब पहले Farrukh Siyar ने कोशिश किया सैयद ब्रदर्स को हटाने की, लेकिन सक्सेस नहीं हुआ। तो अब सैयद ब्रदर ने कोशिश किया Farrukh Siyar को हटाने की। तो लिखिएगा, in 1719 CE Sayyid brothers made a settlement with Balaji, Balaji Vishwanath. अब ये बालाजी विश्वनाथ जो हैं ये हैं एक मराठा पेशवा। क्या है? एक मराठा पेशवा है। तो ये मराठा पेशवा बालाजी विश्वनाथ कहाँ से आ गए, कैसे हो गए, ये हम लोग देखेंगे राइज ऑफ मराठा में। अभी आप ये समझिए कि जब साहू जी महाराज रिलीज हुए उसके बाद जब ये सारा कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ कौन राजा बनेगा मराठों के बीच में, तो उसी बीच में पेशवा पावर अपने आप में स्ट्रांग हो गई और उसमें एक पेशवा थे बालाजी विश्वनाथ, जो पहले स्ट्रांग पेशवा थे। इन्होंने एक तरह से ऐसी पोजीशनिंग कर ली कि अब ये मराठों के जो राजा हैं उनसे इंपॉर्टेंट पोस्ट पेशवा का हो गया। ठीक है, तो सैयद ब्रदर्स ने बालाजी विश्वनाथ के साथ क्या किया, सेटलमेंट किया और with the help of Maratha troops and with the help of Maratha troops the Sayyid brothers the Sayyid brothers killed Farrukh, Sayyid brothers killed Farrukh Siyar in 1790। तो जो नोबेल यानी सैयद ब्रदर्स जिन्होंने Farrukh Siyar को चुना था सुल्तान के लिए, जब उसके साथ पावर स्ट्रगल बढ़ गई आपस में, तो इन्हीं सैयद ब्रदर्स ने मराठा पावर बालाजी विश्वनाथ के साथ सेटलमेंट करके उनको कई अच्छे अच्छे कंसेशन वगैरह देकर उनकी सेना का यूज करके क्या किया, Farrukh Siyar की हत्या करवा दी। और इस तरह से Farrukh Siyar का काम समाप्त हुआ। अब इसके बाद लेकिन सैयद ब्रदर तो हैं, तो अब जो सुल्तान बनेगा वो सैयद ब्रदर्स के ही सपोर्ट से बनेगा, अगला सुल्तान भी, ठीक है ना, अगला सुल्तान भी सैयद ब्रदर्स के सपोर्ट, क्योंकि जब Jahandar Shah बना तो Jahandar Shah के समय जुल्फिकार खां था, तो Farrukh Siyar ने जुल्फिकार खां की हत्या करवा दी। और यहाँ तो सैयद ब्रदर्स जो किंग मेकर हैं उन्होंने ही Farrukh Siyar की हत्या करवाई, तो ये तो अभी जिंदा है, Farrukh Siyar तो जिंदा है, सॉरी Farrukh Siyar कह रहा हूँ, सैयद ब्रदर्स तो अभी जिंदा है। तो ये सैयद ब्रदर्स Farrukh Siyar की हत्या करवाते हैं और अगला सुल्तान रफीक उर दर, दर, दरजात, किसको, रफीक उर दर, दरजात को सुल्तान बनाते हैं। तो अब रफीक उर दर्रा दरजात और उसके आगे की कहानी हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखते हैं। तब तक के लिए यहाँ तक नोट डाउन कर लीजिए।
तो यहाँ तक हमने देखा कि कैसे एक Mughal Empire, जहाँ इतनी बड़ी सल्तनत, इतना बड़ा सुल्तान हुआ करता था, आज उस मुग़ल सल्तनत की ये हालत हो गई कि उसका सुल्तान कौन होगा वो उसके नोबेल्स चूज कर रहे हैं, और वो नोबेल यहाँ तक उनकी पहुँच हो चुकी है कि उस सुल्तान अगर वो उनकी हिसाब से नहीं चल रहा है तो उसकी हत्या भी करवा दे रहे हैं कॉन्स्पिरेसी करके। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतना बड़ा मुग़ल साम्राज्य की स्थिति कितनी बुरी हालत से इस वक्त गुजर रही होगी कि वहाँ के सुल्तान की हत्या भी कॉन्स्पिरेसी करके उसके नॉवेल्स करवा रहे हैं। खैर, तो हमें जो पढ़ना था यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं, फैक्ट ही है, और वो फैक्ट हम लोग देख रहे हैं कैसे कहानी आगे बढ़ रही है। अब इसके आगे जो होगा उसकी कहानी हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तब तक के लिए thank you very much and once again आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ लाइक द वीडियो, और चैनल को सब्सक्राइब करने से ये होगा कि जैसे ही मैं वीडियो डालूंगा वैसे आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, तो आपकी पढ़ाई कंटिन्यू बनी रहेगी, ठीक है। और कहीं आपको बार-बार वीडियो और चैनल को ढूंढना नहीं पड़ेगा। एक सीरीज में आपको वीडियो मैं डाल बना बना कर डालता जा रहा हूँ, एक सीरीज में आप इसको देखते जाइए, नोट्स बनाते जाइए, और जैसे ही मैं पीछे की क्लास का कोई भी टॉपिक अगर वहाँ से लिंकेज हो तो मैं बताता हूँ। जैसे आज हमने देखा वजीर और मीर बख्शी, तो मैंने आपको बताया कि वह, वो कहाँ आपको उसका डिटेल मिलेगा, तो उसका डिटेल मिलेगा आपको Akbar के एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी के सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन वाले वीडियो में। एक बार आप दोबारा से जाकर जब एडमिनिस्ट्रेशन की वीडियो देख लोगे तो आपको यहाँ पर वजीर और मीर बख्शी वाली प्रॉब्लम समाप्त हो जाएगी। और सैयद ब्रदर में मैं अगर नाम नहीं भी याद रहता है कि कौन क्या वजीर बना था, कौन, अ, मीर बख्श बना, मीर बख्शी बना था, तो वो कोई बड़ी बात नहीं है। बस आपको ये याद रखना कि Farrukh Siyar के टाइम पर सैयद ब्रदर थे, सैयद अब्दुल्ला खां और हुसैन अली खां बुखारी, ठीक है। चलिए यहाँ तक लिख लिया हमने, सब पढ़ लिया। अब इसके आगे कहानी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। फिर मिलते हैं एक और अच्छी क्लास के साथ। आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियोस को बार-बार देखिए ताकि आपका रिवीजन भी होता रहे, नोट्स बनाते रहिए और वीडियोस को लाइक भी कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए और सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लीजिए। Thank you very much.